Hello and welcome friends, my name is Suraj Kumar Tiwari and you are watching Computer and Excel Solution channel friends आज हम बात करेंगे VLOOKUP की और VLOOKUP में multiple values निकालने के बारे में जी हैं दोस्तों कैसे ये formula काम करेगा इसके बारे में बात करेंगे तो हमने आपको VLOOKUP तो पहले ही सिखाया है ये वीडियो जो है इस बात को लेकर के है कि अगर यहां पर देखिए यहां पर राम कुमार के जो सारे number है चाहे हो maximum हो, minimum हो, obtain, marks हो, average हो, कुछ भी हो ये सारी values एक बार में आ जाएंगी, वो कैसे होंगी आईए देखते है सबस्क्राइब यहां पर हम करसर रख लेंगे चुकि हमें सारी values एक साथ चाहिए तो हम यहां लगाएंगे is equal to, we look up यह लगा दिया हमने, अब हमें look up किसको करना है तो look up यहां पर जो हम लिखेंगे उसी को look up करना है तो यहां पर हमने इसको select कर लिया अब एफ़ोर दबा करके यह पूरी जो row और column है इन दोनों को fix कर देंगे, fridge कर देंगे उसके बाद comma देंगे और table array को select करेंगे तो table array हमारा यह होगा यह पूरा table array हमने कर लिया select अब table array को select करने के बाद एफ़ोर दबा करके इनको भी fix कर देंगे, comma देंगे और यहां लगाएंगे हम columns का formula तो columns का formula लगाना है column का नहीं तो columns लगाईएगा आप columns लगाने के बाद यहाँ पर यह जो दो columns दिख रहे हैं आपको इन दो columns को आप कर दीजिए select और इनका पहले वाला हिस्सा जो है पहला हिस्सा यह जो दिख रहा है आपको इसको F4 दबा के कर दीजिए fix अब आपको करना यहां से इसको बंद और बंद करने के बाद comma देना है फिर यहां 0 देना है क्योंकि exact match चाहिए और interface करेंगे यहां देखिए na आ रहा है not applicable तो यहां not applicable इसलिए आ रहा है कि यहां कोई नाम लिखा नहीं हुआ है जैसे यह रामकुमार है यह लखन है तो यह जो है हमारा answer आ जाएगा automatically यहां पर देख सकते है automatically answer आ चुका है अब इसको मैं drag करता हूँ तो यह देखिए drag करने पर same to same जो values दी हुई थी एक दम वही values यहां पर आ चुकी है आप देख सकते हैं इसी तरह से अगर हमें दूसरा देखना हो या दूसरे पर formula यही apply करना हो तो क्या करेंगे जैसे माली जी यह तो लखन कर रहा यहां पर अगर मैं यहां से drop down से ही चूच कर लेता हूँ लखन के बजाए हमें यहां पर राम कुमार का देखना हो तो तो यहां देखिए राम कुमार का नंबर आ गया अगर राम कुमार के बजाए आपको परवेज का नंबर देखना हो तो यहां परवेज का नंबर आ गया जिसका भी नमबर चाहें आप बहुत ही असानिक साथ देख सकते हैं उमीद है यह फॉर्मूला आपके लिए बहुत ही योगी सावित होगा अगर वीडियो अच्छी लगए तुछे शेयर करें लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही कुछ कमेंट भी करें ताकि हमें पता चले कि यह वीडियो कैसी बनी है थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो